ओम शांति। आज सुनते हैं फोर्टीन्थ दिसंबर 87 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की मुरली में बाबा ने दो चीज़ें इतनी इंटरेस्टिंग बताई हैं। एक तो बाबा ने समय का महत्व बताया। ये जो संगम का समय है, बाबा ने कहा थोड़ा सा भी पुरुषार्थ करते हो तो उसका पदम गुणा मिलता है। कितने भाग्यशाली हो। पदम गुणा की स्मृति हर समय रहनी चाहिए। एक भी काम श्रीमत प्रमाण करते हैं तो पदम गुणा, पदम गुणा प्राप्ति। बाबा ने कहा ना सतयुग में होती ना कोई और युग में होती, द्वापर कलयुग की तो बात ही नहीं। लेकिन इस टाइम पे तुम अगर पुरुषार्थ श्रेष्ठ करते जाते हो तो पदम गुणा प्राप्ति। लेकिन दूसरी ओर ये भी याद रखना चाहिए, गंवाएंगे तो भी पदम गुणा माइनस होगा। <laughs> तो क्यों ना जमा ही जमा करते चले। फिर बाबा ने, अच्छा चलो कुछ गलती हो भी गई कभी, बाबा ने उसका तरीका बताया। खाली मेरे से गलती हुई बाबा इससे नहीं होगा, दिल की महसूसता ही माफ़ी है। बाबा ने कहा फिर माफ़ हो जाता है अगर दिल से महसूस करें। तो एक तो हम हर समय स्मृति में रखें कि हम पदम गुणा भाग्य बनाते जा रहे हैं, और कुछ भी भूल हो जाए तो बाबा को दिल से माफ़ी मांग के दूर कर देना। तो अब सुनते हैं चौदह दिसंबर सतासी की मुरली। चार क्वेश्चन है। नंबर वन, ब्राह्मण जीवन की कौन सी तीन विशेषताएं आवश्यक हैं? नंबर टू, इस वरदानी समय को क्या वरदान है? नंबर थ्री, बाप कौन सी ऑफर स्वयं करते हैं? लास्ट, माफी लेने की विधि क्या है? तो आओ सुनते हैं चौदह दिसंबर सतासी की मुरली। मुरली का टाइटल है संगम युगी ब्राह्मण जीवन की तीन विशेषताएं। आज बाप दादा अपने सर्व सदा साथ रहने वाले सदा सहयोगी बन, सेवा के साथी बन, सेवा करने वाले और साथ चलने वाले श्रेष्ठ बच्चों को देख हर्षित हो रहे हैं। साथ रहने वाले अर्थात सहज स्वतः योगी आत्माएं, सदा सेवा में सहयोगी साथी बन चलने वाले अर्थात ज्ञानी तु आत्माएं, सच्चे सेवाधारी, साथ चलने वाले अर्थात समान और संपन्न कर्मातीत आत्माएं। बाप दादा सभी बच्चों में तीन विशेषताओं को देख रहे हैं कि तीनों बातों में कहां तक संपूर्ण बने हैं। संगम युग के श्रेष्ठ ब्राह्मण जीवन की ये तीन विशेषताएं बहुत ही आवश्यक है। वो कौन सी? योगी तू आत्मा, फिर ज्ञानी तू आत्मा, फिर और बाप समान कर्मातीत आत्मा। इन तीनों में से अगर एक भी विशेषता में कमी है तो ब्राह्मण जीवन की विशेषताओं के अनुभवी ना बनना, अर्थात संपूर्ण ब्राह्मण जीवन का सुख व प्राप्तियों से वंचित रहना है। क्योंकि बाप दादा सभी बच्चों को संपूर्ण वरदान देते हैं। ऐसे नहीं कि यथाशक्ति योगी भाव व यथाशक्ति ज्ञानी तो आत्मा भाव, ऐसा वरदान नहीं देते हैं। साथ साथ संगम युग जो सारे कल्प में विशेष युग है, इस युग अर्थात समय को भी वरदानी कहा जाता है। क्योंकि वरदाता बाप क्या करते हैं? वरदाता बाप वरदान बांटने इस समय ही आते हैं। वरदाता के आने का कारण समय भी वरदानी हो गया। इस समय को यह वरदान है। कौन सा? सर्व प्राप्तियों में भी संपूर्ण प्राप्तियों का यही समय है। संपूर्ण स्थिति को प्राप्त करने का भी यही वरदानी समय है। और सारे कल्प में कर्म अनुसार प्रारब्ध प्राप्त करते या जैसा कर्म वैसा फल स्वतः प्राप्त होता रहता है। लेकिन इस वरदानी समय पर एक कदम आपका कर्म और पदम गुणा बाप द्वारा मदद के रूप में सहज प्राप्त होता है। सतयुग में एक का पदम गुणा प्राप्त नहीं होता, लेकिन अभी प्राप्त हुए प्रारब्ध के रूप में भोगने के अधिकारी बनते हो। सिर्फ जमा किया हुआ खाते हुए नीचे आते जाते हैं, कला कम होती जाती है। एक युग पूरा होने से कला भी सोलह कला से चौदह कला हो जाती है। लेकिन संपूर्ण प्राप्ति किस समय की? जो सोलह कला संपूर्ण बने, हम्म, वह प्राप्ति का समय यह संगम युग का ही है। इस समय में बाप खुले दिल से सर्व प्राप्तियों के भंडार वरदान के रूप में, वर्षे के रूप में और पढ़ाई के फलस्वरूप प्राप्ति के रूप में, तीनों ही संबंध में तीन रूप से विशेष भंडार, खुले भंडार, भरपूर भंडार बच्चों के आगे रखते हैं। वाह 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 वाह, हाँ, खोल दिए भंडार, ले लो जितना चाहिए। <laughs> सिर्फ अपना पुरुषार्थ किया और प्रारब्ध पाई, ऐसे नहीं कहते। लेकिन रहम दिल बन, दाता बन, विधाता बन, सर्व संबंधी बन, स्वयं हर सेकंड मददगार बनते हैं।
एक सेकंड की हिम्मत और अनेक वर्षों के समान मेहनत की मदद के रूप में सदा सहयोगी बनते हैं, क्योंकि जानते हैं कि अनेक जन्मों की भटकी हुई निर्बल आत्माएँ हैं, थकी हुई हैं, इसलिए इतने तक सहयोग देते हैं, मददगार बनते हैं। स्वयं ऑफर करते हैं कि सर्व प्रकार का बोझ बाप को दे दो। बोझ उठाने की ऑफर करते हैं, दे दो ना। <laughs> वाह वाह वाह। भाग्य विधाता बन नॉलेजफुल बनाए, श्रेष्ठ कर्मों का ज्ञान स्पष्ट समझाए, भाग्य की लकीर खींचने चाहो उतना खींच लो। सर्व खुले खजानों की चाबी आपके हाथ में दी है, और चाबी भी कितनी सहज है। अगर माया के तूफान आते भी हैं तो छत्र छाया बन सदा सेफ भी रखते हैं। जहां छत्र छाया है वहां तूफान क्या करेगा। सेवाधारी भी बनाते, लेकिन साथ साथ बुद्धिवानों की बुद्धि बन आत्माओं को टच भी करते, जिससे नाम बच्चों का और काम बाप का सहज हो जाता है। इतना लाड और प्यार से लाडले बनाए पालना करते जो सदा अनेक झूलों में झुलाते रहते हैं, पांव नीचे नहीं रखने देते। कभी खुशी के झूले में, कभी सुख के झूले में, कभी बाप की गोदी के झूले में, आनंद प्रेम शांति के झूले में झूलते रहो। हम्म, झूलना अर्थात मौज बनाना। यह सर्व प्राप्तियां इस वरदानी समय की विशेषता है। इस समय वरदाता विधाता होने के कारण बाप और सर्व संबंध निभाने के कारण बाप रहम दिल है। एक का पदम देने की विधि इस समय की है। अंत में हिसाब किताब चुकतू करने वाले अपने साथी से काम लेंगे। साथी कौन है जानते हो ना? फिर यह एक का पदम गुणा का हिसाब समाप्त हो जाएगा। अभी रहम दिल है, फिर हिसाब किताब शुरू होगा। इस समय तो माफ भी कर देते हैं, कड़ी भूल को भी माफ कर हम्म, और ही मददगार बन आगे बढ़ाते रहते हैं। सिर्फ दिल से महसूस करना अर्थात माफ होना। जैसे दुनिया वाले माफी लेते हैं, यहां उसी रीति से माफी नहीं लेनी होती। महसूसता की विधि ही माफी।
तो दिल से महसूस करना किसके कहने से या समय पर चलाने के लक्ष्य से, यह माफ़ी मंजूर नहीं होती है। कई बच्चे चतुर भी होते हैं, वातावरण देखते हैं तो कहते हैं अभी तो महसूस कर लो, माफ़ी ले लो, आगे देखेंगे। लेकिन बाप भी नॉलेजफुल है, जानते हैं, फिर मुस्कुराते छोड़ देते हैं, लेकिन माफ़ी मंजूर नहीं करते हैं। बिना विधि के सिद्धि तो नहीं मिलेगी ना। विधि एक कदम की ओर, सिद्धि पदम कदम जितनी होगी, लेकिन एक कदम की विधि तो यथार्थ हो ना। इस समय की विशेषता कितनी है, वह वरदानी समय कैसे है, यह सुनाया। वरदानी समय पर भी वरदान नहीं लेंगे तो और किस समय लेंगे? समय समाप्त हुआ और समय प्रमाण, यह समय की विशेषताएं भी सब समाप्त हो जाएंगी। इसलिए जो करना है, जो लेना है, जो बोलना है, वह अब वरदान के रूप में बाप की मदद के समय में कर लो, बना लो। फिर यह डायमंड चांस मिल नहीं सकता। समय की विशेषताएं तो सुनी, समय की विशेषताओं के आधार पर ब्राह्मण जीवन की जो तीन विशेषताएं बताई, इन तीनों में संपूर्ण बनो। आप लोगों का विशेष स्लोगन भी यही, योगी बनो, पवित्र बनो, ज्ञानी बनो, कर्मातीत बनो। जब साथ चलना ही है तो सदा साथ रहने वाले ही साथ चलेंगे। जो साथ नहीं रहते वह साथ चलेंगे कैसे? समय पर तैयार ही नहीं होंगे साथ चलने के लिए, क्योंकि बाप समान बनना अर्थात तैयार होना है। समानता ही हाथ और साथ है, नहीं तो क्या होगा? आगे वालों को देखते पीछे पीछे आते रहे तो यह साथी नहीं हुए। साथी तो साथ चलेंगे। बहुत काल का साथ रहना, साथी बन सहयोगी बनना, यह बहुत काल का संस्कार ही साथी बनाए साथ ले जाएगा। अभी भी साथ नहीं रहते, इससे सिद्ध है कि दूर रहते हैं। तो दूर रहने का संस्कार साथ चलने के समय भी दूरी का अनुभव कराएगा। इसलिए अभी से तीनों विशेषताएं चेक करो। सदा साथ रहो, सदा बाप के साथी बन सेवा करो। करावनहार बाप निमित्त करनहार मैं हूं, तो कभी भी सेवा हलचल में नहीं लाएगी। जहां अकेले हो तो मैंपन में आते हो, फिर माया बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है।
आप मैं मैं करते, वह कहती मैं आऊं मैं आऊं। <laughs> माया को माया को बिल्ली कहते हो ना, तो साथी बन सेवा करो। कर्मातीत बनने की भी परिभाषा बड़ी हुई है, वे फिर सुनाएंगे। आज सिर्फ ये तीन बातें चेक करना और समय की विशेषताओं का लाभ कहां तक प्राप्त किया है, क्योंकि समय का महत्व जानना अर्थात महान बनना, स्वयं को जानना, बाप को जानना, जितना यह महत्व का है वैसे समय को भी जानना आवश्यक है। तो समझा क्या करना है? बाप दादा बैठ रिजल्ट सुनावे, इससे पहले अपने रिजल्ट अपने आप निकालो, क्योंकि बाप दादा ने रिजल्ट अनाउंस कर ली तो रिजल्ट को सुन सोचेंगी अब तो अनाउंस हो गया, अब क्या करेंगे, अब जो हूं जैसे हूं ठीक हूं। इसलिए फिर भी बाप दादा कहते चेक करो, ये चेक करो, ये इनडायरेक्ट रिजल्ट सुना रहे हैं, क्योंकि पहले से कहा हुआ है ना कि रिजल्ट सुनाएंगे और समय भी दिया हुआ है। कभी छह मास, कभी एक वर्ष दिया, फिर यह भी सोचते हैं कि छह मास तो पूरे हो गए, कुछ सुनाया नहीं, लेकिन बताया ना कि अभी फिर भी कुछ समय रहम दिल का है, वरदान का है, अभी चित्र गुप्त गुप्त है, फिर प्रत्यक्ष होगा। इसलिए फिर भी बाप को रहम आता है, चलो एक साल और दे दो, फिर भी बच्चे हैं। बाप चाहे तो क्या नहीं कर सकता। वाह वाह वाह। आ, सबकी एक एक बात अनाउंस कर सकते हैं। ओ बाबा, कहीं भोलानाथ समझते हैं ना, कई बच्चे अभी भी बाप को भोला बनाते रहते हैं। भोलानाथ तो है लेकिन महाकाल भी है, <laughs> भोला भी है तो बम्ब का गोला भी है। <laughs> अभी वह रूप बच्चों के आगे नहीं दिखाते हैं, नहीं तो सामने खड़े नहीं हो सकेंगे। ओ हो हो। इसलिए जानते हुए भी भोलानाथ बनते हैं, अनजान भी बन जाते हैं, लेकिन किस लिए? बच्चों को संपूर्ण बनाने के लिए। समझा? बाप दादा ये सब नजारे देख मुस्कुराते रहते हैं, क्या क्या खेल करते रहते हैं, सब देखते रहते हैं। इसलिए ब्राह्मण जीवन की विशेषताओं को स्वयं में चेक करो और स्वयं को संपन्न बनाओ। अच्छा, चारों ओर के सर्व योगी तू आत्मा, ज्ञानी तू आत्मा, बाप समान कर्मातीत श्रेष्ठ आत्माओं को सदा स्वयं के समय के महत्व को जान महान बनने वाली महान आत्माओं को सदा बाप के सर्व संबंधों को प्राप्ति का लाभ लेने वाले समझदार विशाल बुद्धि स्वच्छ बुद्धि सदा पावन बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
ये एक प्रेरणादायक वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस न करे।